हेलो फ्रेंड, अगर फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड आपको पता है कि हम क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का जो है ना यहाँ पे मिक्स धमाकेदार टेस्ट लेते रहते हैं, जिनमें ये मिक्स धमाकेदार टेस्ट का जो है ना दोस्तों उन्नीस नंबर वीडियो है, ठीक है। इससे पहले हम लोग काफ़ी सारे टेस्ट ले चुके हैं, ठीक है। और दोस्तों ये क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे लेने वाले हैं, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, संस्कृत है, गणित और इनके साथ साथ विज्ञान का भी यहाँ पे क्वेश्चंस अवेलेबल है, ठीक है। और तो, तो फ्रेंड अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम देने वाले दो हज़ार तेईस में, तो ये ये जो है ना टेस्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप ये तीस में से काफ़ी सारे प्रश्न सही करके दिखा देते हैं, यानी कि तीस में से यहाँ पे पच्चीस सही करके दिखा देते हैं ना, तो हम समझ जाएंगे कि आपका तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही है, ठीक है। और दोस्तों ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर, यानी कि टेस्ट को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिए दीजिएगा, जिनमें यहाँ पे देखिएगा सामाजिक विज्ञान है, हिंदी है, उसके बाद यहाँ पे संस्कृत और गणित और इनके साथ साथ विज्ञान का यहाँ पे क्वेश्चन अवेलेबल है, ठीक है। और ये स्पेशली जो है ना मैट्रिक बोर्ड परीक्षा दो हज़ार तेईस के लिए है, ठीक है। क्लास काफी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पे जो है ना आपको सभी प्रश्नों का आंसर जो है ना यहाँ पे आपको लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट फटाफट से करते जाइएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको लास्ट में बताना है कि ये तीस परसेंट में से आप कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर दे पाए, ठीक है। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, यानी कि इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देख सकते हैं प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि कोस 90 डिग्री माइनस ए किसके बराबर है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये प्रश्न जो है आपके बोर्ड एग्जाम में इस तरह का प्रश्न एक ना एक प्रश्न रहते रहते ही रहते हैं, तो फटाफट से इसका राइट आंसर आप हमें लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कोस 90 डिग्री माइनस ए जो है ना किसके बराबर होता है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया कोस ए के या फिर साइन ए के या फिर टेन ए के, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो cos A cos 90 degree minus A जो होते हैं ये किसके बराबर होते हैं, साइन ए के बराबर होते हैं, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके लिए एक स्पेशली फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, कोस 90 डिग्री माइनस थीटा जो होते हैं ना किसके बराबर होते हैं, तो साइन थीटा के बराबर होते हैं, ठीक है। यहाँ पे थीटा की जगह कुछ भी हो सकता है, ए तो यहाँ पे ए तो यहाँ पे साइन ए है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे, चलिए देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न का यहाँ पे फटाफट से आंसर बताइए, काफी इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार तेईस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है ना सभी विषयों का फाइनल टेस्ट ले रहे हैं दो हज़ार तेईस के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसे देवनागरी की संज्ञा दी गई है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया प्रयाग शहर को, या फिर काशी को, या फिर मथुरा शहर को, या फिर उज्जैन को, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए देवनागरी की संज्ञा जो है ना दोस्तों किसे दी गई है, तो प्रयाग शहर को दी गई है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। इसका भी जवाब जो है ना जल्दी से आप हमें लाइव चैट में कमेंट जरूर कीजिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि बेंजीन का अनुसूत्र क्या होता है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है सी टू एच फोर या फिर सी फाइव एच फोर या फिर सी सिक्स एच सिक्स और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है सी थ्री एच सेवन। तो फटाफट से इसका राइट आंसर बताइए क्या लगता है आपको, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो बेंजीन होते हैं ना इसका जो अनु, अनु मतलब अनुसूत्र होते क्या होते हैं, सी सिक्स एच सिक्स होते हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो है आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो प्रश्न का आंसर आप जल्दी से फटाफट से आप हमें लाइव चैट में या फिर कमेंट सेक्शन में जाके जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कर्मवीर जो है ना कहाँ के रहने वाले थे, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया है भीकन टोला के या फिर जीवन टोला के या फिर रामा, रामा टोला के या फिर रोहन टोला के, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो कर्मवीर थे ना ये कहाँ के रहने वाले थे, तो ये भीकन टोला गांव के रहने वाले थे। और दोस्तों ये भीकन टोला गांव कहां पर था, तो ये बिहार में था, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे ये भी प्रश्न, ठीक है। तो इसको भी अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन एक उत्पादक है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया हिरण या फिर ऑप्शन बी में आपका दिया गया आम या फिर घास और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है कवक, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो एक उत्पादक है ना क्या है वही आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो उत्पादक हो जाएंगे घास हो जाएंगे, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मैथ्स का प्रश्न है, आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो है ना इस तरह के प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में प्रत्येक वर्ष पूछे जाते हैं। तो इसका भी जवाब जो है ना जल्दी से आप हमें लाइव चैट में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि वर्ग अंतराल 110 से 130 का यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि वर्ग चिन्ह क्या होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक मैथ का प्रश्न है तो इसको आपको सॉल्व करना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे 110 से 130 का यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है कि वर्ग चिन्ह पूछ रहा है, ठीक है। तो जब भी इस तरह का प्रश्न पूछा जाए, वर्ग अंतराल दिया हो रहा है और आपसे पूछा जाए कि इसका वर्ग चिन्ह कितना होगा, तो आप क्या कीजिएगा दोस्तों दोनों को ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे 110 प्लस 130 दोनों को ऐड कर देंगे और बटा टू कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे 240 हो जाएगा। फिर हम लोग इसको दो से भाग लगाएंगे तो यहाँ पे 120 बार में पूरा पूरी कट कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 120 आ गया, यानी कि वर्ग अंतराल इतना का वर्ग चिन्ह क्या हो जाएगा दोस्तों 120 हो जाएगा, जो कि यहाँ पे ऑप्शन डी में आपका दिया गया है। इसलिए यहाँ पे जो है ना डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड जो भी विद्यार्थी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे फटाफट से आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्लेटो का संबंध जो है ना किस देश से था, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया इटली से, या फिर स्पेन से, या फिर भारत से, या फिर यूनान से, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो प्लेटो का जो संबंध थे ना किस देश से थे, तो आपको वही बताना है, ठीक है। तो ये कौन सा देश से था वही आपको बताना है। तो यूनान देश से था, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न ना बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि रेगुन मिट्टी जो है ना किस मिट्टी का दूसरा नाम है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया काली मिट्टी का, या फिर लाल मिट्टी का, या फिर जलोढ़ मिट्टी का, या फिर पीली मिट्टी का, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो रेगुन मिट्टी है ना किस मिट्टी का दूसरा नाम है, तो ये काली मिट्टी का दूसरा नाम है। और दोस्तों ये काली मिट्टी में किस फसल का उपजाऊ सबसे ज़्यादा होता है, तो कपास की खेती जो है ना दोस्तों काली मिट्टी में सबसे ज़्यादा होता है, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों ये कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है भारत के, तो गुजरात राज्य में होता है, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। काफी बार पूछा जा चुका है। यहाँ पे आपको बताना है कि गोंडवाना समूह में किसका निर्माण हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया सोना का, या फिर हीरा का, या फिर कोयला का, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया चांदी का, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो गोंडवाना समूह है ना किसका निर्माण हुआ था वही आपको बताना है। तो कोयला का निर्माण हुआ था, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ही पूछे आते हैं कि भारत में सबसे अधिक कोयला जो है ना किस राज्य में होता है, तो झारखंड राज्य में जो है ना कोयला का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद का जन्म किस ग्राम में हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है झंखारा में, या फिर टंकारा में, या फिर लंकारा में, या फिर अंकारा में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जल्दी से आप हमें लाइव चैट में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि स्वामी दयानंद जी का जो जन्म हुआ था दोस्तों किस ग्राम में हुआ था, तो टंकारा ग्राम में हुआ था, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों ये टंकारा ग्राम किस राज्य में स्थित है, तो गुजरात राज्य में स्थित है, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। काफी इंपॉर्टेंट है प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड यहाँ पे इसका भी राइट आंसर जल्दी से फटाफट से बता दीजिए। प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि खाद कारखाना कहाँ स्थित है, तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ आड़ा में, या फिर पटना में, या फिर बरौनी में, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है जमशेदपुर में, ठीक है। तो फ्रेंड ये खाद का कारखाना जो है ना कहाँ पे स्थित है, बरौनी में स्थित है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो ना बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इसलिए इस प्रश्न को जो है ना इस वीडियो में हम लोग सेलेक्ट किए हैं, ठीक है। तो इसका भी राइट आंसर जल्दी से आप हमें फटाफट से कमेंट जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लेंस की क्षमता का जो है ना ऐसा ही मात्रक क्या होता है, ठीक है, वही आपको बताना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है डायोप्टर या फिर मीटर या फिर किलोमीटर या फिर सेंटीमीटर, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो लेंस होते हैं ना इसकी क्षमता का ऐसा ही मात्रक क्या होते हैं, जो प्रचलित ऐसा ही मात्रक होते हैं क्या होते हैं, डायोप्टर होते हैं। और हम लोग डायोप्टर को किसके द्वारा अंकित करते हैं, तो कैपिटल डी के द्वारा दिखाते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो है गत वर्ष में काफी बार पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भूकंप की तीव्रता जो है ना किससे मापा जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया मल्टीमीटर से या फिर फोकस से या फिर रिक्टर स्केल से या फिर सुनामी से, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो भूकंप की तीव्रता होते हैं ना किससे मापा जाता है वही आपको बताना है। तो रिक्टर स्केल से मापा जाता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि गिरधर कौन था, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया कासू के पिता या फिर मदन के पिता या फिर रजनी के पिता या फिर सैफाली के पिता, ठीक है। तो फटाफट से आंसर बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो फ्रेंड ये जो गिरधर थे ना कौन थे वही आपको बताना है, ठीक है। तो ये मदन के पिताजी थे, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसके बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों कासू के पिता कौन थे, एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कासू के पिता कौन थे, तो सेन साहब थे, इसे आपको याद होना चाहिए। चलिए देखते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड ये पंद्रह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ पे आपको बताना है कि पथिक किसके द्वारा मारा गया, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको बूढ़े बाघ के द्वारा या फिर भेड़ियों के द्वारा या फिर बाघ के द्वारा या फिर सिंह के द्वारा, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो पथिक है ना किसके द्वारा मारा गया था, तो बूढ़े बाघ के द्वारा मारा गया था। और दोस्तों बूढ़े बाघ तालाब के किनारे सोने, सोने के कंगन लेकर बैठा था, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न ना बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया लीवर या फिर अग्नाशय या फिर अंडाशय या फिर फेफड़ा, ठीक है। तो फ्रेंड मनुष्य की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है ना लीवर है, यानी कि यकृत है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न भी पूछे जाते हैं कि मनुष्य की सबसे बड़ी अंग कौन है, तो यहाँ पे अगर अंग पूछेगा ना तो आपको क्या करना है दोस्तों, त्वचा यहाँ पे ऑप्शन रहेगा तो त्वचा आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जब भी पूछा जाएगा कि मनुष्य की सबसे बड़ी अंग कौन है, बड़ा अंग कौन है, तो त्वचा हो जाएगा, ठीक है। आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मैथ्स का प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कोस थर्टी डिग्री किसके बराबर है, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो कोस थर्टी डिग्री होता है ना किसके बराबर होते हैं, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये कोस पैंतालीस डिग्री का वैल्यू कितना होता है दोस्तों, एक बट्टे रूट दो होता है। और ये और दोस्तों ये साइन जो मतलब साठ डिग्री होती है इसका वैल्यू कितना होता है, रूट तीन बटे दो होता है। और टेन तीस डिग्री का वैल्यू कितना होता है, एक बटे रूट तीन होता है और ये कोस साठ डिग्री का वैल्यू कितना होता है आपका, वही आपको बताना है, तो एक बटे दो होता है, ठीक है। तो सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए कि ये कोस तीस डिग्री का मान कितना होता है दोस्तों, तो रूट तीन बटे दो होता है, ठीक है। तो ये कोस तीस डिग्री जो है ना ये किसके बराबर हो जाएगा, तो साइन साठ डिग्री के बराबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे साइन साठ डिग्री का भी वैल्यू रूट तीन बटे दो है और यहाँ पे कोस तीस डिग्री का भी वैल्यू रूट तीन बटे दो है, यानी कि यहाँ पे कोस है तीस डिग्री जो इक्वल होंगे ना किसके इक्वल हो जाएंगे, साइन साठ डिग्री के मान के इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्न जो ना पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है भीमराव अंबेडकर जी की, या फिर ज्योतिबा फुले की, या फिर ऑप्शन सी में आपका दिया गया है राजगोपालचारी की, या फिर महात्मा गांधी जी के, ठीक है। तो फ्रेंड भारतीय संविधान के निर्माण में जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है ना दोस्तों किसकी है वही आपको बताना है, ठीक है। तो डॉक्टर बाब यहाँ पे देखिएगा भीमराव अंबेडकर जी की है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो मध्य प्रदेश में हुआ था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूछे जाएंगे एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में सौ प्रतिशत। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय संविधान के अनुसार भारतवर्ष को घोषित किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हिंदू राज्य या फिर धर्म सापेक्ष राज्य या फिर बहुभाषी राज्य या फिर धर्म निरपेक्ष राज्य, ठीक है। तो फ्रेंड है भारतीय संविधान के अनुसार भारतवर्ष को जो है ना क्या घोषित किया गया है, धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया, यानी कि सभी जातियों को जो है ना समान अधिकार यहाँ पे दिया जाता है। इसलिए यहाँ पे जो है ना डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि नेक्स्ट लेवल के आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो मैथ्स का प्रश्न है, काफी सारे विद्यार्थी जो है ना इस तरह के प्रश्न को कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे फटाफट से इसका आंसर क्या लगता है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। तो यहाँ पे दो गो बिंदु दिया गया है छः कोमा दस में कोटि का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे एक तरह का निर्देश निर्देशांक दिया गया है छः कोमा दस। तो सबसे पहले वाला जो होते हैं ना वो आपका एक्स होते हैं और दूसरा वाला जो होते हैं ना दोस्तों ये वाई होते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पे एक्स के लिए छः हो जाएगा और यहाँ पे वाई के लिए दस हो जाएगा, ठीक है। तो कोटि जो होते हैं आपको यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, कोटि जो होते हैं यहाँ पे वाई वाला कोटि होते हैं, वाई वाला क्या होता है दोस्तों कोटि होते हैं, और जो एक्स होते हैं ये क्या होते हैं भुज होते हैं, ठीक है। यानी कि पहले वाला आपका भुज हो जाएगा और दूसरा वाला यानी कि वाई की जगह जो रहेगा आपका कोटि हो जाएगा। तो यहाँ पे वाई की जगह कितना दिया गया है दस दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे जो है ना ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसी में आपका आपका पूछा जाए कि इसमें भुज कौन है, तो फ्रेंड यहाँ पे अगर भुज पूछा जाए तो यहाँ पे छः एक्स के जगह छः है तो यहाँ पे छः भुज हो जाता, लेकिन यहाँ पे कोटि पूछा गया है तो यहाँ पे दस हो जाएगा, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया गया, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वह धातु जो केवल अम्लराज में घुलता है उसे क्या कहते हैं, वो कौन सा धातु है वो आपको बताना है। तो अम्लराज में जो है ना सिर्फ और सिर्फ कौन सा एलिमेंट घुलता है, कौन सा मेटल घुलता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया एल्यूमिनियम और ऑप्शन बी में आपका दिया एफ यानी कि लोहा और ऑप्शन सी में आपका दिया गया है यहाँ पे आपका सोना हो जाएगा, और मतलब क्या होता है सोना। और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन डी में आपका दिया कॉपर यानी कि तांबा। तो यहाँ पे अम्लराज में कौन घुलता है वही आपको बताना है, ठीक है। तो सोना घुलता है दोस्तों यानी कि एयू घुलता है। और दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि एक ग्राम सोना से कितना लंबा तार खींचा जा सकता है, तो दो किलोमीटर लंबा तार खींचा जा सकता है। साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों जो शुद्ध सोना होते हैं ना वो कितने कैरेट के होते हैं, तो चौबीस कैरेट के होते हैं। और यही चौबीस कैरेट का जो सोना होता है ये शुद्ध सोना होता है, इससे जो है ना आभूषण नहीं बनाया जाता है, ठीक है। और दोस्तों जो आभूषण बनाने वाला जो सोना होता है ना वो कितने कैरेट का होता है, बाईस कैरेट का होता है, ठीक है। और ये शुद्ध सोना क्या होते हैं, मुलायम होते हैं, इससे आभूषण नहीं बना सकते हैं। लेकिन जो अशुद्ध मतलब जो आपका जिससे आभूषण बनाया जाता है ना वो कितने कैरेट का सोना होता है, बाईस कैरेट का सोना होता है, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, दो कैरेट जो ना दोस्तों हम लोग क्या करते हैं इसमें तांबा या फिर कॉपर का क्या यहाँ पे तांबा तांबा लेंगे या फिर चांदी ता, चा, ता, चांदी या फिर तांबा मिला करके उसको क्या करते हैं कठोर बना देते हैं, ठीक है। और इसलिए इसको हम लोग क्या करते हैं कि आभूषण के रूप में इसका उपयोग करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये मुलायम सोना का उपयोग जो है ना हम लोग सोने यानी कि आभूषण बनाने के लिए इसका उपयोग नहीं किया जाता, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके बोर्ड एग्जाम में सौ प्रतिशत पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपको बताना है कि सूर्यपुत्र कौन था, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे भीम या फिर अर्जुन या फिर कर्ण या फिर राम, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो सूर्यपुत्र थे ना कौन थे, कर्ण थे, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है, ठीक है। तो इस प्रश्न को भी अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन एक द्विघात बहुपद है, ठीक है। तो फ्रेंड ये काफी सिंपल प्रश्न है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे बहुपद कौन है उसको पहचान लीजिए, ठीक है। तो बहुपद कौन होता है, कौन होता है, ठीक है। तो फ्रेंड जो भी चर राशि की घात पूर्ण संख्या हो तो वो आपका बहुपद होगा। कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए यहाँ पे, जो भी चर राशि की घात पूर्ण संख्या होती है वो आपका क्या होता है, बहुपद होता है। लेकिन जो भी चर राशि के अंदर यहाँ पे रूट रहेगा या फिर उसके पावर कोई फ्रैक्शन यानी कि भिन्न के रूप में रहेगा या फिर कोई चर राशि बट्टे के फॉर्म में रहेगा तो वो क्या होगा दोस्तों, बहुपद नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन ए में आपका दिया गया है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच रूट एक्स। तो यहाँ पे एक्स जो है ना दोस्तों ये रूट के अंदर में है, ये तो बहुपद होगा ही नहीं, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन बी में भी आपका दिया गया है, हम आपको क्या बोले कि जो भी चर राशि बट्टे के फॉर्म में रहेगा ना तो बहुपद नहीं होगा। तो यहाँ पे बट्टे के फॉर्म में यहाँ पे एक्स है तो ये तो बहुपद होगा नहीं। इसी तरह यहाँ पे अगर अगर आप ऑप्शन सी को चेक कर लेते तो यहाँ पे एक्स के पावर दो है, ये बहुपद होगा, ठीक है। और यहाँ पे एक्स के पावर एक छिपा हुआ है, ठीक है, पूर्ण संख्या है तो ये बहुपद तो होगा, ये द्विघात बहुपद होगा, इसलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे एक्स के पावर नीचे है, यानी कि यहाँ पे चर राशि बट्टे के फॉर्म में, तो ये बहुपद नहीं होगा, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि मेटरनिक कौन था। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया ऑस्ट्रेलिया का चांसलर या फिर प्रसा का चांसलर या फिर फ्रांस का चांसलर या फिर रूस का जार, ठीक है। तो फ्रेंड जो मेटरनिक थे ना कौन थे, ऑस्ट्रे ऑस्ट्रेलिया का चांसलर थे। कौन थे? ऑस्ट्रेलिया का चांसलर। इसलिए यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि काफी सिंपल प्रश्न है। ये प्रश्न जो है ना सभी को याद होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको रुक जाना या फिर भाग जाना या फिर मर आ, मार देना या फिर मर जाना, ठीक है। तो फ्रेंड नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का जो सही और सटीक अर्थ होता है ना क्या होता है, भाग जाना होता है। इसीलिए यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। प्लीज दोस्तों यहाँ पे टेस्ट को जो है ना शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर दीजिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि वैदों की और लोटों का नारा जो है ना आ, किसने दिया, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है राजा राममोहन राय ने या फिर स्वामी विवेकानंद ने या फिर रामकृष्ण ने या फिर दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। तो फ्रेंड है ये जो वैदों की और लोटो का जो नारा दिए थे ना किसने दिए थे, स्वामी दयानंद जी, मतलब स्वामी विवेकानंद जी ने दिए थे। सॉरी यहाँ पे ऑप्शन डी में आपका दिया गया है स्वामी दयानंद सरस्वती। किसने दिए थे दोस्तों? स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिए थे वैदों की और लोटो का नारा। इसे आपको याद होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है, देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो है ना उत्तरदायी गैस कौन है, वही आपको बताना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है ऑक्सीजन गैस, या फिर ऑप्शन बी में आपका दिया गया है नाइट्रोजन गैस, या फिर ऑप्शन सी में आपका दिया गया है कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और ऑप्शन डी में आपका दिया है क्लोरीन गैस, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी गैस है ना कौन सा गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, यानी कि CO2 gas. और दोस्तों ये CO2 gas यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होते हैं ना ये वायुमंडल में कितना प्रतिशत पाए जाते हैं, तो जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत पाए जाते हैं। और दोस्तों ये नाइट्रोजन गैस वायुमंडल में कितना प्रतिशत पाए जाते हैं, तो अठहत्तर प्रतिशत जो है ना नाइट्रोजन गैस पाए जाते हैं। और दोस्तों ये जो ऑक्सीजन गैस पाए जाते हैं ना कितना प्रतिशत पाए जाते हैं, तो लगभग इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन गैस पाए जाते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस तरह के प्रश्न जो है आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हुआ हुआ आंदोलन जो है ना किस प्रकृति का, तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया क्रांतिकारी या फिर धार्मिक या फिर सांप्रदायिक, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है क्रांतिकारी और धार्मिक, ठीक है। तो फ्रेंड है ये जो हुआ हुआ आंदोलन है किस प्रकृति का था वही आपको बताना है। तो ये क्रांतिकारी और ये धार्मिक यानी कि दोनों प्रकार के प्रकृति का था, इसलिए यहाँ पे जो है ना डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट, इस तरह के प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया शास्त्र या फिर विवेक या फिर ज्ञान, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया धन, ठीक है। तो फ्रेंड ये मनुष्य के जो कर्तव्य और अकर्तव्य का जो बोध कराता है ना, कौन कराता है? शास्त्र कराता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और इस तरह के प्रश्न जो है ना बोर्ड एग्जाम में सौ प्रतिशत पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रेनर मारिया रिल्के जो है ना किसके द्वारा रचित कविता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया मेरे बिना तुम प्रभु, या फिर लौट कर आऊंगा फिर, या फिर अक्षर ज्ञान, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है हमारी नींद, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो रेनर मारिया रिल्के है ना, ये किसके द्वारा रचित है कविता है? तो ये मेरे बिना तुम प्रभु के द्वारा रचित गया है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड आज की इस क्लास में जो है ना हम लोग फाइनली क्लास टेन के जो है ना सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट ले चुके हैं। तो जल्दी से आप हमें लाइव चैट में या फिर कमेंट सेक्शन में जाके फटाफट से कमेंट कीजिएगा कि ये तीस परसेंट में से आपको कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था, ठीक है। तो इसका जवाब जल्दी से आप हमें ईमानदारी से कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और दोस्तों साथ में ये भी बताइएगा कि आपका आप जो है ना कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, इसका भी जवाब आप हमें फटाफट से कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। और दोस्तों इनके साथ साथ यहाँ पे ये भी बताना है एस डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है, तो इसको हम पढ़ लेते हैं, इसका आंसर इसी वीडियो में जाके बताना है। प्रश्न एक रहा है कि दूध के उत्पादन में लाई गई क्रांति कौन सी है, तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हरित क्रांति या फिर श्वेत क्रांति या फिर पीली क्रांति या फिर लाल क्रांति, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो भी लगता है ना करेक्ट, तो इसका जल्दी से फटाफट से जाके बता दीजिए, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया तो जल्दी से फटाफट से आप लाइक कर दीजिए क्लास को। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो जल्दी से फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो है ना डेली धमाकेदार क्लास होती रहती है, तो क्लास का टाइम को नोट कर लीजिए, एक बजे डेली यहाँ पे दोपहर में क्लास होगी और इनके साथ साथ यहाँ पे छः बजे शाम में क्लास होगी और यहाँ पे इनके साथ साथ आठ बजे रात में क्लास हो, यहाँ पे सॉरी नौ बजे रात में क्लास होती है, ठीक है। आज तो यहाँ पे किसी कारणवश से क्लास नहीं हो पाया था, लेकिन यहाँ पे डेली एक बजे दोपहर में क्लास होगी, फिर यहाँ पे शाम में छः बजे और नौ बजे रात में, और यहाँ पे मॉर्निंग टाइम में भी क्लास हो सकती है, ठीक है, डेली। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में। तो जल्दी से फटाफट से जो विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े थे व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए, मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine, इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। तो क्लास को फटाफट से लाइक कर दीजिए दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फिर मिलती है यहाँ पे एक बजे वाला क्लास में, काफ़ी धमाकेदार क्लास होगी, ठीक है दोस्तों। आज के लिए इतना ही, thank you, Vande Mataram.